hello everyone, आज मैं मेथी की नमकीन बनाऊंगी। मेथी की नमकीन बनाने के लिए मैं ये डेढ़ सौ ग्राम मेथी की पत्तियाँ ली हूँ। इसको मैं धुल ली हूँ, धुल के थोड़ा सा रख दी थी, पानी निकल गया है। अब इसको मैं छोटा छोटा कट करूँगी। इस तरह से ऐसे कर कर के काटेंगे ना, एकदम छोटा छोटा हो जाता है। छोटा नहीं भी होता है तो हम आटा में डालते हैं ना तो छोटा हो जाता है, उसको मसलेंगे आटा डाल के तो भी हो जाता है। इस तरह से कट कर लेंगे मेथी को। मेथी थोड़ा बारीक ही रहता है तो ठीक रहता है। अब हम 1 cup बेसन लिए हैं, ये अजवाइन लिए हैं हम 1 चम्मच, वो खाने वाले चम्मच से। थोड़ा सा नमक डालूंगी, हल्दी डालूंगी और धनिया पाउडर, खड़ा जीरा, ये सब मैं मिक्स कर लूँगी। अब इसमें मैं मेथी की पत्तियाँ जो कट करके रखी थी, अब उसको मैं मिक्स करूँगी। पानी इसमें नहीं मिलाना है, पहले हम इसको पूरा क्रम्बल कर लेंगे। इसके बाद 2-3 चम्मच जितना लगे आपको कि मतलब आटा बन जाए, इसका डो बन जाए एक। हम एक खाने वाले चम्मच से 3 चम्मच डाले हैं। अब इस पर मैं नमक नहीं डाली थी, नमक डाल देती ना तो तुरंत पानी छोड़ने लगता। अभी मैं नमक डाली। अब इसमें थोड़ा सा तेल मैं ऐसे डाल के इसको थोड़ा सा चिकना करूँगी। ये मेरे हाथ वाथ में लगा है वो तो चिकना हो जाता है। अब इसको मैं ऐसे रख दूँगी। अब नमक मैं मिलाई थी तो जितना पानी छोड़ना था मेथी को छोड़ दिया है। अब उस हिसाब से आप अपने अकॉर्डिंग जितना आपको लगे आप उसमें बेसन मिला लीजिए। मैं थोड़ा सा हींग डाली। हींग डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा होता है और नुकसान भी नहीं करता। तो बेसन जो है पेट में गैस बनता है जिसको, नुकसान भी नहीं करेगा। अब ये डो एकदम रेडी है। आप इस तरह से गोल करके इस तरह से भी बना सकते हैं। इस तरह से गोल जैसे मैं बना बताई। अब इसको मैं इसको गोल गोल भी जैसे भी आकार चाहे उसे भी बना सकते हैं। अब इसमें मैं तेल थोड़ा सा तेल लगाऊंगी, एक रोटी की तरह बनाई हूँ। अब इसमें हमें गेहूं का आटा स्प्रिंकल कर रही हूँ, मैदा नहीं। ऐसे इसका डबल फोल्ड करेंगे, इसके बाद इसका फोल्ड एक और करेंगे, ऐसे करके फिर मैं फोल्ड करूँगी, इसको भी फोल्ड करूँगी ऐसे। फिर मैं बेलन से इसको ऐसे लंबा ऐसे बना लूँगी।
थोड़ा सा आटा डस्ट करूँगी मैं मैं गेहूँ का आटा डस्ट की हूँ। टेस्टी बन गया था, बहुत ही टेस्टी बन गया था। अब इसको मैं ऐसे कट कर लूँगी, ये एजेस कट कर लूँगी। ये मेथी है, थोड़ा सा आता है चाकू के पास में कि नहीं कटता है, आप तेज़ से ऐसे करके काटेंगे। इसका डो भी लूज हो जाता है ना, इसमें नमक पड़ जाता है, मेथी है तो पानी छोड़ती है, फिर भी बन गया था, बहुत अच्छा बन गया था। आप हाथ से ऐसे ऐसे मेथी की पत्तियाँ जो निकली आप अंदर भी कर सकते हैं, इजली हो जाता है। अब मैं सब कट कर ली हूँ, अब मैं फ्राई करूँगी। फ्राई करके मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। बहुत ही टेस्टी बन गया था, मैं तो निकाली तो खाई। अब एक एक करके जितना आपके पैन में आए उतना डाल के आप फ्राई कर लीजिए। अब इसको थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, मीडियम लो करके फ्लेम। एकदम क्रंची बन गया था, बहुत ही टेस्टी था। अब इसे अलट पलट के हम इसको पका लेंगे। देखिए कलर इसका बहुत ही सुंदर है। अब हम इसको निकाल लेंगे ऐसे तेल थोड़ा करके। अब सेकेंड बैच का भी हम फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा ही मैं बनाई थी क्योंकि मेरा बेटा नहीं खाता है ये। देखिए एकदम इसका कलर भी बहुत अच्छा था और बहुत अच्छा बन गया था। इस इस मेथड से बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। देखिए मैं तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए ऐसे बहुत ही टेस्टी बना था, एकदम क्रंची बना था, जब कितना ज़्यादा मोयम मोयम भी नहीं दिए थे। Thank you for watching everyone.